Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो मैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हाजिर हो चुके होंगे इस प्यारे से सेशन में, इस प्यारी सी वीडियो में। सो भाई बायोलॉजी का एक नया चैप्टर हम करने जा रहे हैं स्टार्ट। दो चैप्टर तो हमारे क्लास टेंथ के बायोलॉजी के बहुत अच्छे से हर एक सेक्शन जिसका मैंने कंप्लीट करवा दिया है। आज मैं बायोलॉजी का एक और नया चैप्टर लेकर आई हूँ जिसका नाम है कि भाई जीव जनन कैसे करते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है और ये एक ऐसा चैप्टर है जो जनरली कहीं पूरा डिटेल में हमें देखने को नहीं मिलता है, बट don't worry, जब मैम है साथ तो डरने की क्या बात। मैम आपके बायोलॉजी के इस चैप्टर को भी बहुत ही ब्यूटीफुली, बहुत ही प्यारे तरीके से पढ़ाने वाले हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा आज का ये सेशन, जहाँ पर सबसे पहले तो मैं यही बताऊंगी कि भाई इस चैप्टर में पढ़ना क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। और इसे स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी को थोड़ी सी ना बेटा जानकारी देना चाहती हूँ हमारे इस प्यारे से चैनल के बारे में। सो वे स्टूडेंट्स जो नए हैं हमारे चैनल पर, बहुत ध्यान से सुनिएगा बेटा। यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में हैं, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना है और ना ही किसी तरह की कोई पेमेंट करनी है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम पांच स्टेट बोर्ड कवर कराते हैं, जैसे U P board, Bihar board, M P board, Rajasthan board, Delhi board, और जितनी भी चीज़ें हम कवर कराते हैं वो सब होती है बिल्कुल अरेंज फॉर्मेट में, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम लेकर चलते हैं और आपके सारे डाउट्स करते हैं सॉल्व। अब बात आती है कि मैम ठीक है, आपकी सारी बात हमें अच्छे से समझ में आ गई, लेकिन आप ये जो पढ़ा रहे हैं इन सबके नोट्स कहाँ से मिलेंगे? सो बेटा बहुत ध्यान से सुनिएगा, जितनी भी चीज़ें मैं आपको पढ़ा रही हूँ सबके नोट्स के लिंक आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ जाकर आप ई नोट्स और ई बुक दोनों ही चीज़ें अच्छे से डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्या बोलते हो, फिर स्टार्ट कर दें आज के इस सेशन को। और हाँ भाई, कुछ बच्चे कहते हैं मैम इंग्लिश में पढ़ाइए। बेटा इंग्लिश मीडियम चैनल हमारा दूसरा है, जहाँ के जी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की क्लासेस आपको मिल जाएंगी। ओके, तो चलिए अब हम देखते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या क्या चीज़ें कवर करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो क्या जीव पूरी तरह अपनी प्रतिकृति का सृजन करते हैं, हम यहाँ पर ये पढ़ेंगे और हम यहाँ पर विभिन्नता का महत्व जानेंगे। तो बेटा पहले तो मुझे एक बात बताइए, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जितने भी सजीव होते हैं, क्या सभी समान रूप से दिखाई देते हैं? तो आप क्या कहेंगे, नहीं मैम वो तो अलग होते हैं, क्योंकि हम सबको अलग अलग वर्गों में क्या किया गया है, विभाजित किया है। हमारा क्लासिफिकेशन है ना ऑलरेडी, हम पूरी तरह से वर्गीकृत है। जैसे जलीय जीव कैसे होते हैं, अलग होते हैं, प्लांट्स कैसे होते हैं, अलग होते हैं, जीव जंतु कैसे होते हैं अलग और हम कैसे हैं अलग है। तो हमारा ऑलरेडी क्लासिफिकेशन हो चुका है। बट मैम एक बात बताइए कि एक घर में एक ही पेरेंट की दो या तीन संतान होने के बाद भी जो दो या तीन भाई बहन होते हैं वो एक दूसरे से डिफरेंट क्यों होते हैं? ये एक दूसरे से अलग मैम क्यों होते हैं? क्योंकि ये तो एक ही पेरेंट की संतान है ना, तो ये तो सेम दिखाई देना चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ ऐसा नहीं होता है। वेरिएशंस या विभिन्नताओं की क्या इंपॉर्टेंस होती है यही हम अपने इस वाले सेक्शन में पढ़ेंगे, यही हम इसके इस वाले सेक्शन में जानेंगे। सेकंड पॉइंट आता है एकल जीवों में प्रजनन की विधि। मैम ये एकल जीवों में प्रजनन का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जितने भी सजीव होते हैं, वो सब क्या करते हैं बेटा, प्रजनन करते हैं। यानी कि क्या करते हैं भैया, रिप्रोडक्शन करते हैं। क्या आप सभी को मेरी बात समझ में आई बेटा? मैंने आपसे क्या कहा है, जितने भी सजीव होते हैं वे सब क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन यानी कि प्रजनन करते हैं, है ना। और सभी के बारे में अगर हम बात करें तो ये जो प्रजनन बेसिकली होता है दो आधार पर होता है, है ना। एक होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एक होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। यानी कि बेटा एक लैंगिक जनन होता है और एक होता है अलैंगिक जनन। दोनों में क्या डिफरेंस है तो सुनो। सबसे पहली चीज अगर मैं बात करती हूँ लैंगिक जनन को लेकर, तो पहले तो मैं लिख दूँ, एक होता है क्या, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसे हम क्या बोलते हैं, लैंगिक जनन बोलते हैं, और एक होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसे हम अलैंगिक जनन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अलैंगिक जनन जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। अब दोनों में पहली बात तो थोड़ा सा डिफरेंस हम यहाँ पर जानते हैं, फिर मैं आपको आगे की कहानी बताऊंगी। हाँ, ये मैं डेफिनेटली बोल सकती हूँ कि इस चैप्टर में कुछ वर्ड्स आपको ऐसे मिलेंगे जो थोड़े से ना डिफ़िकल्ट होंगे, जिनकी नेमिंग डिफ़िकल्ट होगी। जैसे विखंडन आ गया, खंडन आ गया, जैसे पुनरुद्भवन या पुनर्जनन आ गया, जैसे मुकुलन आ गया, कायिक प्रवर्धन आ गया, बीजाणु समासंघ आ गया। अब ये ऐसी चीज़ें हैं, हम मतलब कैसे सोचें कि यहाँ पे जनन कैसे होता होगा, है ना। यहाँ पर जो जीव जनन करते होंगे, इनकी जो संतति या संतान होती होगी वो हूबहू अपनी ही पेरेंट की तरह दिखाई देती भी होगी क्या, या कौन से जीव ऐसे हैं जो इन प्रक्रियाओं को फॉलो करते हैं। तो भैया हाँ, मैं मान सकती हूँ कि नेमिंग थोड़ी सी डिफ़िकल्ट होगी, पर मुझे एक बात बताओ, जब भी हम मान लीजिए कि न्यू क्लास में जाते हैं, या हम ऐसा मान लेते हैं कि हमारा एक स्कूल जो था हमने उसे छोड़ दिया, अब हम दूसरे स्कूल में इस साल जो है शिफ्ट हुए, तो जब आप फर्स्ट डे अपनी क्लास में जाते हो, क्लास के इतने सारे बच्चों से मिलते हो, एक बार में ही सबके नाम याद हो जाते हैं क्या? तो आप क्या कहोगे, नहीं मैम, हमें थोड़ा सा टाइम लगता है, हम डेली डेली उनसे मिलते हैं, बातें करते हैं, मस्ती करते हैं, एक दूसरे के नाम जानते हैं, तो ऐसे करके धीरे धीरे करके हमको नाम याद हो जाता है। तो आपने उसके लिए एफर्ट्स दिखाए तब जाके आपको नाम याद हुआ, तो इसके लिए भी आपको एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे।
आपको सभी के नाम तब याद होंगे जब बार बार आप उसे अपनी हैबिट में लेकर आएंगे, अदरवाइज फिर सोच लो फिर तो ऐसे ही काम चलता रहेगा बस, ठीक है। तो लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन लिख दूं मैं पहले से यहाँ पर, क्या है भाई ये लैंगिक और क्या होगा अलैंगिक जनन। चलिए एक चीज और बहुत ध्यान से सुनिएगा बेटा कि ये जो लैंगिक जनन होता है यानी कि ये जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ना, इसमें मेल और फीमेल दोनों का ही होना आवश्यक है, ठीक है ना। आ, हाँ बिल्कुल, मेल एंड क्या बोलेंगे भैया हम, फीमेल, दोनों का ही होना क्या है, आवश्यक है। लेकिन जो अलैंगिक जनन होता है ना, इसमें या तो मेल का होना आवश्यक है, या तो मेल होगा या तो फिर क्या होगा, फीमेल होगा। क्या कहा मैंने आप सभी से कि या तो मेल या तो फीमेल। अब पॉइंट ये उठता है कि मैम कैसे या फिर कौन कौन से जीव हैं जो अलैंगिक जनन करते हैं। सो जब मैं आपको चैप्टर में लेकर पहुंचूंगी, जब मैं वहां पर जाऊंगी तो मैं आपको ये एक एक चीज़ें जो है बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, ठीक है। सो एकल जीवों में प्रजनन की, अब एकल जीवों में प्रजनन की जो विधि की बात चल रही है वो बेसिकली हमें अलैंगिक जनन में पढ़ना है। अलैंगिक जनन में हम जानेंगे विखंडन क्या होता है, खंडन क्या होता है, पुनरुद्भवन या पुनर्जनन क्या होता है, मुकुलन कैसी प्रक्रिया होती है, कायिक प्रवर्धन क्या होता है और बीजाणु समासंघ क्या होता है। ये सब हमें यहाँ पर पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। तो ये तो मैंने एक छोटा सा पार्ट बताया है। नाउ आगे बढ़ते हैं बेटा, अब हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक जनन भी हम पढ़ेंगे। सबसे पहले तो हम जानेंगे लैंगिक जनन प्रणाली क्यों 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 क्यों। सेकंड में आपको बताऊंगी पुष्पीय पौधों में लैंगिक जनन कैसे होता है, क्योंकि एक्चुअली में क्या है ना, जैसे वो कहा गया हमारा पार्ट, हाँ ये रहा, रुक जाओ थोड़ा सा मुझे इसको ना शिफ्ट कर लेने दो। जैसे जो प्रक्रियाएं मैंने आपको बताई थी अभी अलैंगिक के बारे में, थोड़ा सा लैंगिक के बारे में आप जानते हैं। तो भाई होता ये है, सुनते चलेंगे सभी, होता ये है कि जो लैंगिक जनन है ना वो हमें किन किन में पढ़ना है। तो हमें बेसिकली पढ़ना होगा पुष्पों में, फ्लावर्स जो होते हैं ना बेटा, उनमें लैंगिक जनन कैसे होता है और मनुष्य में लैंगिक जनन जो है उसके बारे में हम जानेंगे। तो जिसके लिए पता है, जैसे पुष्पीय पौधों में लैंगिक जनन के लिए मैं आपको बताना चाहती हूँ, प्लांट्स के हमें कुछ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन यानी कि जनन अंगों को पढ़ना होगा। पौधों में भी क्या होता है, कई सारे पार्ट्स ऐसे होते हैं जो स्त्री केसर के होते हैं और कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जो पुंकेसर के होते हैं। मैम ये क्या है, तो जब मैं वहां पहुंचूंगी आपको पूरा फ्लावर बना के आपको सेक्शंस हर एक अच्छे से क्लियर करूंगी। नेक्स्ट आते हैं मानव में लैंगिक जनन। तो मैंने आपको जैसे पुष्पों में बताया कि भाई स्त्री वाला पार्ट डिफरेंट होता है, पुरुष के भी पार्ट्स उसमें होते हैं। लैंगिक जनन भी जो है बेसिकली जैसे फ्लावर्स में हम बात करें ना तो यहाँ हम परागण शब्द का प्रयोग करते हैं, पॉलिनेशन की प्रोसेस होती है। और फ्लावर्स जो है उनमें पॉलिनेशन या परागण कैसे होता है, तो जो मनुष्य होते हैं उनसे बहुत डिफरेंट होता है। भाई जो फ्लावर होते हैं वो परागण कैसे करते हैं, तो जो परागण होता है ना बेटा वो दो तरीके से होता है पॉलिनेशन। एक होता है स्वपरागण और एक होता है परपरागण। क्या कहा है मैंने कि भैया एक होता है स्वपरागण और एक होता है परपरागण, यानी कि एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन और एक होता है क्रॉस पॉलिनेशन। तो हम जब वहाँ पर फ्लावर वाले सेक्शन में पढ़ेंगे तो वहाँ पर चीज़ें मैं एक्सप्लेन करूँगी कि कैसे ये चीज़ पॉसिबल है फ्लावर्स में, और मीडियम इसके लिए इम्पॉर्टेंट होता है, चाहे वो एयर हो, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो सॉइल हो, कोई भी हो, वो सब जानेंगे। नेक्स्ट आते हैं मनुष्य में, मानव में लैंगिक जनन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात करें तो भैया वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे पहले तो आपको क्या पढ़ना होगा, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। आपको क्या पढ़ना होगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब जिन्हें ये लग रहा है कि भाई इनसे भी क्वेश्चंस बनते हैं, निश्चित तौर पर बनते हैं। हम अपने उस दौर में, उस समय में अभी चल रहे हैं जहां पर हमें हर एक चैप्टर का बेस स्ट्रॉन्ग करना है। तो मैंने एक चीज़ नोटिस की है, जैसे मैं भी कभी क्लास टेंथ में रही थी, इन चैप्टर्स को बहुत अच्छे से नहीं पढ़ाया गया था, बट लास्ट ईयर भी जब मैंने जैसे यूट्यूब पे इसके सेशंस लिए थे, है ना, तो मैंने इस चैप्टर को बहुत ही प्यारे तरीके से एक्सप्लेन करके समझाया था। सेम उसी तरह अभी भी मैं आपको पढ़ाऊंगी, आपको ये जो वीडियोस मिल रही हैं आप बिल्कुल निश्चिंत रहो, हम हर एक चीज़ को बहुत ही डिटेल में जाकर ही डिस्कस करेंगे। मतलब मैं गारंटी लेती हूँ कि आपको किसी भी तरीके का कोई भी डाउट इसमें फिर नहीं होगा। ओके, सो नर जनन तंत्र, मादा जनन तंत्र हम पढ़ेंगे, male reproductive system, female reproductive system, जहां हम कुछ ऑर्गन्स डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आते हैं क्या होता है जब अंड निषेचन नहीं होता है। मैम ये अंड निषेचन की बात क्यों किया की जा रही है? देखो भाई, कई बार ऐसा होता है कि जो अंड होते हैं वो निषेचित नहीं होते हैं, तो क्या रीज़न होता है वो तो हम वहीं पर जानेंगे। एंड लास्ट होगा जनन स्वास्थ्य। भाई कई बार ऐसा होता है कि जनन संबंधी ही कुछ बीमारियां हो जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई लड़का या अगर कोई लड़की एक लड़के के या एक लड़की के अलावा और भी कई सारे लोगों के साथ संबंध, लैंगिक संबंध जो है वो स्थापित करता है, तो उसके कारण उसे जनन स्वास्थ्य, जनन संबंधी बीमारियां भी हो सकती हैं। तो वो मैं आपको बताऊंगी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीजेस कौन कौन सी होती हैं, जनन स्वास्थ्य पर भी हम क्या करेंगे भाई, चर्चा करेंगे। ठीक है, तो ये पूरा सेक्शन, <laughs> ये पूरा जो है भाई पार्ट होगा।
है ना। बाकी तो अब लास्ट में आते हैं, बट ये चीज़ें क्लियर हो गई ना। मैं हमेशा से हमेशा से स्टार्टिंग से एक ही चीज़ बोलते आ रही हूँ बेटा, कभी भी किसी भी चैप्टर को जब हम पढ़ते हैं, कभी भी किसी भी चैप्टर को जब हम पढ़ते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि आप ये जानो कि इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें हैं, ताकि हम पहले से ही हर एक चीज़ के लिए प्रिपेयर रहें कि अच्छा इस चैप्टर में हमें इस चीज़ की नॉलेज मिलने वाली है। चाहे आप साइंस की बात कर लो, फिजिक्स की, फिजिक्स की, बायो की, केमिस्ट्री की, या आप social science, Hindi, English, maths, कोई भी सब्जेक्ट लेकर आ जाओ, सब में ना आप chapter overview ज़रूर देखा करो, ठीक है। अब बात आती है इतना होने के बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ आपके चैप्टर के ना बेटा बीच में क्या मिलेंगे आपको, पाठ्यगत प्रश्न भी मिलेंगे, ठीक है ना। आपके चैप्टर के बीच में आपको क्या मिलेंगे, पाठ्यगत प्रश्न भी मिलेंगे बेटा। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपको क्या करना होगा, पाठ्यगत प्रश्न की भी मैं वीडियो लेकर आऊँगी जहाँ पर हम चैप्टर के बीच के जो क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे। Then मैं आपको चैप्टर के लास्ट में जो N C E R T solution है वो कवर कराऊंगी। हम इसके बाद एम सी क्यूज़ यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो हैं वो डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर से रिलेटेड अगर हम जानना चाहते हैं किस तरीके के एम सी क्यूज़ हमारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं तो यस वो हम डिस्कस करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट, हम जानेंगे कि इस चैप्टर से अति लघु उत्तरीय प्रश्न, देखो आपको बहुत अच्छे से पता है बेटा कि जो एम आई क्यूज़ होते हैं ना, ध्यान से सुनेंगे, आपको बहुत अच्छे से पता है कि मैं इसे तीन सेगमेंट में कवर कराती हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली बोर्ड में तो तीन सेगमेंट में ही आता है। जैसे सबसे पहला आपको पता है आपके बोर्ड एग्जाम में अति लघु उत्तरीय प्रश्न से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अति लघु उत्तरीय प्रश्न से क्या आते हैं बेटा, क्वेश्चन आते हैं, इनसे क्वेश्चंस बनते हैं। आपके बोर्ड में लघु उत्तरीय से भी क्वेश्चन आते हैं एंड वेरी इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न से भी कैसे आते हैं, क्वेश्चन आते हैं। तो हमें पता होना चाहिए ना कि भाई अगर इस चैप्टर में अति लघु उत्तरीय से कोई क्वेश्चन आया है तो मैम हम कितने वर्ड्स उसमें लिखें। अगर मैम इसमें लघु उत्तरीय से आया है तो भाई पता होना चाहिए कि कितने वर्ड्स लिखें, और दीर्घ उत्तरीय से आया है तो भी पता होना चाहिए कि हमें कितने वर्ड्स लिखने चाहिए। सो yes, मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी करवाऊंगी। एंड लास्ट एग्जाम टाइम में बेटा इतना कर लिया फिर तो बस तुम तैयार हो जाओ कि इस चैप्टर से अब कुछ भी आ जाएगा, मैं गारंटी दे रही हूँ तुमसे बनेगा। बट एग्जाम टाइम में इंपॉर्टेंट होता है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। भाई हम चाहते हैं, हम दिल से चाहते हैं कि हम अपने एग्जाम टाइम में पूरे चैप्टर को एक ही वीडियो में पढ़ लें। देखो अगर आप ये सारी चीज़ें जानते हो तो इसकी तो वीडियोस आपको अलग से मिलेंगी, बट कंप्लीट चैप्टर रिवीजन की भी वीडियोस आपको अलग से मिलेंगी। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये जो मैंने chapter overview दिया है इस चैप्टर का, जीव जनन कैसे करते हैं, वो बहुत ही अच्छे से जो है क्लियर हो गया होगा। और यस, ये एक बायोलॉजी का पार्ट है, हमारे जीव विज्ञान का पार्ट है, तो मज़ा तो आएगा, ठीक है। बायोलॉजी पढ़ने में जिस जिसको मज़ा आता है तो इस चैप्टर में भी मज़ा आएगा। जैसे लाइफ प्रोसेसेस हमने पढ़ा था, जैसे हमने और क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था नियंत्रण एवं समन्वय। ओके, So that's it, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये chapter overview आपके लिए धमाकेदार रहा हो, है ना, जहाँ मैंने आपका एक छोटा सा बेस स्ट्रॉन्ग किया है। और आप मेरी क्लासेस कहाँ कहाँ ले सकते हैं, यूट्यूब पे बेटा एप्लिक यूट्यूब पे जो है लाइव तो ले ही सकते हो, बाकी रिकॉर्डेड तो आपको मिलती ही है। लाइव भी क्लासेस अटेंड किया करो आप सभी, ताकि कोई डाउट निकलता है तो डायरेक्टली आके मुझसे बात कर सको। एप्लीकेशन के थ्रू भी बेटा आप हमसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स है India's number one hundred percent free online education platform. Website के थ्रू जुड़कर भी आप हमारे सेशंस जो हैं भाई वो अटेंड कर सकते हैं। जो मैं पढ़ाती हूँ सबके नोट्स के लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, ई नोट्स और ई बुक सबके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। और ये है बेटा हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, जहाँ C B S E board, Delhi board, Bihar board, U P board, M P board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English, ये सब कुछ करवाते हैं हम कवर। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, आपके सारे डाउट्स करते हैं सॉल्व। एक सबसे लास्ट चीज़ कि मैग्नेट ब्रेन्स के कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स भी हैं, जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, टेलीग्राम है, व्हाट्सएप है। ठीक है, तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट सेशन में और इसको हम स्टार्ट करेंगे। बाकी कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। सो मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.